को Nee वाटर क्लर ब्रृटर क्लर्ड में जो में स्थीक्षना होता है लो होता है किश दरह कब और कैसे कलर को यूज करना है ग्याश के वाटर कलर का टेकनिक है कलर करने का वो होता है light to dark पहले हमें जहाँ light color चाहिए वहाँ light करेंगे उसके बाद धीरे-धीरे dark tone की तरफ हम बढ़ते जाएंगे इस ट्रीश टडी में आप धीरे-धीरे देखेंगे किस तरीके से हम इसको color को धीरे-धीरे tone बढ़ते जाएंगे और यह दीरे-धीरे इसकी effects बढ़ते जाएंगे स्पेड में बनाने के लिए जो basically जो हमने color का यूज किया है जिस light color के लिए हमने हलका yellow उसके बाद light green उसके बाद green की धीरे-धीरे tones को हमने बढ़ते गए हैं कि में होता है color mix करना कि कलर को हम mix कैसे करते हैं जिस green color ही आपके पास एक shape green और meridian green यह दो जो color होते हैं उनको कैसे हम light अगर green को आपको light करना उसमें yellow की मात्रा धीरे-धीरे बढ़ते जाएंगे तो वो light की तरफ बढ़ेगा अगर उसे dark करना है तो green में हलका सा blue की मात्रा बढ़ाईए धीरे-धीरे वो depth की तरफ बढ़ बढ़ता जाएगा इतना ध्यान रहे कि light और dark colors को करने के लिए आप पानी की मात्रा नहीं मिलेगे कि हम ज्यादा पानी डाल देंगे तो color light हो जाएगी और गाढ़ा color डालेंगे तो color गढ़ा होगा नहीं उसका huge बढ़ेगा लेकिन और color की tone नहीं इसलिए जो भी होता है colors क कि टोन को change करने के लिए हमें color ही mix करना पर डारे कोई भी single colors नहीं लगाएंगे अब प्रैक्टिस जब करेंगे water color का पहले आप ड्रॉइंग कर लेंगे कोई भी बनाना है चाब पेड़ बनाना हो तो पेड़ के बहुत सारे shapes होते हैं कि इस तरीके से लग अलग टेक्टर से जो भी होता है color करने का जैसे कि पत्तिया है इसमें तो सबकी अपनी अपनी style से workout करने का आप बहुत कुछ चीज़ें देख सकते हैं यूटूब का भी अब देखिए बहुत सारे tree study डाले हैं कई सारे YouTube पे भी आपको मिल जाएगा water color का बहुत अच्छे से अच्छे आपको किस तरीके से उस पे work out कर रहे हैं हर एक आर्टिस्ट का अपना काम करने का अलग अलग तरीका है कि अपना creation कर सकते हैं तो फाइनल हमने इस ट्री को